Hello everyone, this is doctor RAJEEV TIWARI। आज आज हम लोग पढ़ेंगे walking aids के बारे में। walking aids में हमने इसके पहले काफ़ी कुछ डिस्कस कर लिया था। walking aids एक डिवाइस होता है जो हमें एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करने में हेल्प करता है जब हमें कोई प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम कैसी, जैसे अगर हमें पेन है, हमारे मसल वीक है, या हमारे बैलेंस में हमको प्रॉब्लम है, फ्रैक्चर है, जॉइंट डिजीज़ है, या कोई भी प्रोप्रियोसेप्शन संबंधित कोई प्रॉब्लम है, उस टाइम पे हम walking aids के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह इंडिपेंडेंटली मूवमेंट कर सकते हैं। walking aids कई तरह के होते हैं, पहले डिस्कस कर चुके हैं, जैसे crutches, canes, walker, wheel chairs, ये सारे walking aids होते हैं। हमने क्रचेस के बारे में पढ़ा। क्रचेस तीन तरह से होता है, axillary crutches, elbow crutch, gutter crutch, ठीक। उसके पार्ट्स के बारे में हमने पढ़ा, डिस्कस कर चुके हैं, ठीक। उसके बाद हमने एल्बो क्रच के बारे में पढ़ा, उसके पार्ट्स और मेज़रमेंट के बारे में पढ़ा, गटर क्रच के बारे में पढ़ा, उसके पार्ट्स और मेज़रमेंट कैसे लेते हैं पढ़ा। अभी हम डिस्कस करेंगे केन्स के बारे में, ठीक। केन्स क्या होता है, एक तरह के स्टिक होती है, वो भी एक तरह की मोबिलिटी एड होती है जो हमें एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कराने में हेल्प करती है। केन्स का हम नॉर्मली कब रिकमेंड करते हैं केन्स पेशेंट को, जब पेशेंट लगभग फुल वेट बियरिंग करने लगता है। पेशेंट जब लगभग फुल वेट बियरिंग करने लगता है तब हम उसको केन्स रेफर करते हैं। नॉन वेट बियरिंग और पार्शियल वेट बियरिंग में केन हम रिकमेंड नहीं करते हैं। ये बेस ऑफ सपोर्ट को इंक्रीज़ करने में यूज़फुल है। ये 20 टू 25% बॉडी वेट ट्रांसमिट करता है बॉडी का, 20 टू 25%। हमारे जो क्रच है वो 80% बॉडी वेट ट्रांसमिट करता था। जो हमारे क्रच में, जो दूसरा टाइप के जो हमारे क्रच थे जिसमें एल्बो क्रच और वो, वो लगभग 60% करते थे, 60 और 40%। ये केन जो है वो 20 टू 25% बॉडी वेट ट्रांसमिट करता है। इसको हम हमेशा अपोजिट साइड में होल्ड करके रखते हैं, मतलब जो हमारा अफेक्टेड लिम्ब है उसके अपोजिट साइड में, मतलब हम अपने नॉन अफेक्टेड लिम्ब की तर, की तरफ इसको, इसको लेके रखते हैं। इससे क्या होता है, नॉन अफेक्टेड लिम्ब की तरफ लेने से क्या होता है, जब हम चलते हैं तो जो हमारा अबडक्टर मसल्स काउंटर बैलेंस करती है, ये स्विंग होता है, उसको ये काउंटर बैलेंस का काम कर, कर, करने का काम करता है क्रच, ठीक। जो हमारा हिप स्विंग होता है उसको काउंटर बैलेंस करता है हमारा क्रच, ये वो सॉरी हमारा ये केन, केन के थ्रू हम टिल्टिंग को रोकते हैं, जो हिप की टिल्टिंग को प्रिवेंट करते हैं।
इसके एडवांटेज के बारे में देखें तो ये बैलेंस और पोस्चरल स्टेबिलिटी इंप्रूव करता है। ये बेस ऑफ सपोर्ट और सेंटर ऑफ ग्रेविटी को शिफ्ट करता है और ये वॉकिंग में हेल्प करता है, हिप के फोर्स को कम कर देता है। अगर हमें नी जॉइंट में ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो उस कंडीशन में पेन को कम करता है और ये नॉन वेट बियरिंग और पार्शियल वेट बियरिंग में रिस्ट्रिक्टेड है, उस टाइम पे हम केन यूज़ नहीं करते हैं। टाइप्स की बात करें तो फाइव टाइप यहाँ पे दिया हुआ है। पहला स्टैंडर्ड केन्स, दूसरा स्टैंडर्ड एडजस्टेबल केन्स, तीसरा स्टैंडर्ड एडजस्टेबल हाफ सेट केन्स और चौथा है ट्राईपोड केन्स और पांचवा है क्वाड्रिपेड केन्स। एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले स्टैंडर्ड केन्स। नॉर्मली हम लोग देखते भी हैं कि हमारे जो एल्डरली पेशेंट होते हैं, हमारे बड़े बुजुर्ग होते हैं, इस तरह के स्टिक का यूज़ करते हैं, इस तरह का केन्स यूज़ करते हैं, हमारे घर में भी हम देखते हैं। इसमें क्या है, ये एल्युमिनियम, वुड या प्लास्टिक का बना होता है। इसमें ऊपर की तरफ जो हैंड पीस होता है वो क्या होता है, हाफ कर्ल होता है, आप देख भी रहे होंगे। और it is inexpensive and can be carried anywhere, ज़्यादा महँगा नहीं होता है और इसको हम कहीं भी ले जा सकते हैं। नॉर्मली जैसा मैंने बताई है, एल्डरली पेशेंट इसको के, के लिए रिकमेंड करते हैं हम। दूसरा हमारा है स्टैंडर्ड एडजस्टेबल केन्स। लगभग वैसा ही दिख रहा है, लेकिन फ़र्क क्या है कि हम इसके हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं, छोटा या बड़ा कर सकते हैं, हाइट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये भी एल्युमिनियम का बना होता है, एल्युमिनियम और इसमें प्लास्टिक की कवरिंग होती है। इसका भी जो हैंड पीस होता है वो हाफ सर्कल होता है, कर्व होता है, कर्व्ड या हाफ सर्कल होता है। और इसकी हाइट को जैसे प्रेस क्लिप के थ्रू हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसको भी हम कहीं भी लेके आ जा सकते हैं ना, कैरी करना इसको आसान है। फिर है adjustable aluminium half set cane, adjustable aluminium half set cane. इसमें दूसरों से ये थोड़ा सा अलग है। इसमें देख रहे होंगे आप कि जो इसका अपर हाफ है, ये जो अपर हाफ है आप देख पा रहे होंगे, ये, ये पार्ट जो ये इसका अपर हाफ पार्ट है, ये क्या है, ये इंटीरियरली है, ठीक। ये हाफ सेट क्या है, ये इंटीरियरली है। इसकी वजह से क्या हो रहा है, जो लाइन ऑफ ग्रेविटी है वो केन में ही फॉल हो रही है और ये स्टेबिलिटी ज़्यादा प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हमें स्टेबिलिटी ज़्यादा मिलती है इस केन में। इस केन में हमें स्टेबिलिटी ज़्यादा मिलती है स्टैंडर्ड और, और स्टैंडर्ड एडजस्टेबल के अपेक्षा। इसमें भी सेम हम इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं, इसमें प्रेस क्लिप्स होते हैं, उसके थ्रू हम हाइट को एडजस्ट कर, कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
इसमें भी commonly all the sticks are having the hand piece and rubber ferrule. सब में जितने भी स्टिक होती हैं उसमें हैंड पीस और रबड़ का ये फेरुल होता है, फेरियूल जो होता है सब होता है सब में। केवल स्टैंडर्ड केन में जो लकड़ी का बना होता है उसको छोड़ के बाकी सब में रबड़ का हैंड पीस और फेरियूल होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं quadruped and tripod canes. Quadruped and tripod canes, इसमें क्या होता है, आप ये देख रहे होंगे कि क्वाड्रिपेड और ट्राइपोड में क्या होता है, इसके जो लेग होते हैं ये चार होते हैं। क्वाड्रिपेड में चार है और इसमें तीन है। ये आप देख पा रहे हैं इसमें चार लेग है और इसमें तीन लेग है। इसका क्या काम होता है, it has a four या three leg with the rubber tips, rubbers लगा हुआ है इसमें, देख रहे हैं आप। इसकी वजह से क्या होता है, बेस जो होता है इसका ब्रॉडर हो जाता है, ठीक। इसका बेस जो होता है वो ब्रॉडर हो जाता है और मार्केट में अलग-अलग बेस ऑफ सपोर्ट के केन्स आते हैं। कभी-कभी जो इसका अपर पार्ट होता है वो हाफ सेट की तरह होता है, जैसा हमने देखा था इंटीरियरली हाफ सेट जो होता है वो थोड़ा इंटीरियरली होता है। इस ये ज़्यादा हमें स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है और इसकी अलग-अलग वेराइटीज़ आती हैं। ये मोस्टली हम देखते हैं यूज़फुल होता है न्यूरोलॉजिकल केसेस जैसे हेमिप्लेजिया हो गया, और एल्डरली पेशेंट में, एल्डरली पेशेंट्स में जो लो जिनको लोअर लिम्ब में इंजरी है, इसकी भी हम हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें क्लिप्स या स्क्रू, प्रेस क्लिप्स या स्क्रूस होते हैं, उसके थ्रू हम इसकी हाइट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पर इसका जो मेन प्रॉब्लम इसमें जो है ये है कि हम इसको लेके स्टेयर केस में चढ़ने में, यानी सीढ़ी में चढ़ने उतरने में इसके साथ थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि इसका जो बेस ऑफ सपोर्ट है वो थोड़ा सा ब्रॉडर होता है। हाइट मेजरमेंट की बात करें तो केन्स की हाइट मेजरमेंट हम ऐसा करते हैं कि हम एल्बो को 15 डिग्री फ्लेक्स करेंगे, उसके बाद रिस्ट ज्वाइंट से, रिस्ट ज्वाइंट से फ्लोर, फ्लोर तक मेजर करेंगे। फ्लोर से कितना हमारे जो हील है उससे 20 सेंटीमीटर अवे लेटरली मेजर करते हैं, ठीक। ये मेजरमेंट होता है, मीन्स कि जो हमारा हाथ है या हैंड पीस है वो हमारे greater trochanter of the femur तक आना चाहिए, ठीक। ये पहला वाला जो देख रहे हैं कि ये करेक्ट हाइट है इसकी। जो दूसरा आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा नीचे है, ठीक। और जो आप तीसरा वाला देख रहे हैं, तीसरा इसमें वो थोड़ा सा हाई है।
गेट पैटर्न की बात करें तो इसमें गेट पैटर्न हमें सिखाने से पहले, इसकी ट्रेनिंग कराने से पहले हमें एक बार मसल्स पावर वगैरह देख लेनी चाहिए, स्टेबिलिटी चेक कर लेनी चाहिए, बैलेंस चेक कर लेना चाहिए, उसका साइकोलॉजिकल स्टेट चेक कर लेना चाहिए, जैसा हमने क्रच में देखा था, पढ़ा था, वैसे ही इसकी ट्रेनिंग, प्री क्रच ट्रेनिंग या प्री केन ट्रेनिंग करानी होती है। उसके अलावा normally while using the canes the patient must have maximum weight bearing capacity. जब हम नॉर्मली यूज़ करते हैं केन्स तो पेशेंट में क्या होना चाहिए, मैक्सिमम वेट बियरिंग कैपेसिटी होनी चाहिए, मतलब वो लगभग अपने अफेक्टेड लिम्ब में वेट बियर कर सक, करने लगे। जो हमारा केन है वो हमेशा हम अनअफेक्टेड साइड रखते हैं, प्लेस करते हैं, अनअफेक्टेड साइड प्लेस करते हैं। और दो तरह से हम गेट पैटर्न होता है इसमें, थ्री पॉइंट गेट और two point gait. Three point gait और टू पॉइंट गेट। सबसे पहले हम देखते हैं थ्री पॉइंट गेट में। थ्री पॉइंट गेट में क्या होता है कि जब हम चलेंगे तो सबसे पहले हम केन को आगे की तरफ लेके आएंगे, उसके बाद अफेक्टेड लेग को लेके आएंगे और उसके बाद देन अनअफेक्टेड लेग। ठीक, सबसे पहले केन, फिर अफेक्टेड लेग, फिर अनअफेक्टेड लेग। प्रोग्रेशन इसका कैसे करेंगे? अर्ली स्टेज में स्विंग टू और लेटर स्टेज में स्विंग थ्रू। जैसे पहले बताया था स्विंग टू जो हमारी केन लाइन होगी उसके पहले ही हम पैर रखेंगे, हमारा पैर आएगा, और स्विंग थ्रू में हमारा केन लाइन, केन लाइन के बियॉन्ड जाएगा पैर। ये हो गया हमारा three point gait. Two point gait में क्या करते हैं कि केन यानी हमारी स्टिक और अफेक्टेड साइड का लेग एक साथ आगे आएगा और उसके बाद अनअफेक्टेड लेग आएगा। ठीक, ये हो गया हमारा थ्री पॉइंट गेट और टू पॉइंट गेट। फिर stair climbing technique. Stair climbing technique में क्या है, पहला थ्री पॉइंट गेट है जिसमें हम असेंडिंग मतलब सीढ़ी चढ़ते टाइम क्या करेंगे, थ्री पॉइंट गेट में सीढ़ी चढ़ते टाइम सबसे पहले अनअफेक्टेड लेग आएगा, इसमें सबसे पहले लेग आएगा, इसमें अनअफेक्टेड लेग आएगा, देन उसके बाद अफेक्टेड लेग आएगा और फिर केन। सबसे पहले अनअफेक्टेड लेग, फिर अफेक्टेड लेग और उसके बाद केन। डिसेंडिंग जब हम सीढ़ी उतर रहे हैं थ्री पॉइंट गेट में तो सबसे पहले अफेक्टेड लेग आएगा। इसमें क्या आ रहा है, अनअफेक्टेड लेग आ रहा है पहले सीढ़ी चढ़ते टाइम, उतरते टाइम क्या आ रहा है, अफेक्टेड लेग पहले आ रहा है, फिर केन आ रही है, केन लेके आ रहे हैं मतलब स्टिक लेके आ रहे हैं, और फिर अनअफेक्टेड लेके आ रहे हैं। ऐसे ही सीढ़ी चढ़ते टाइम टू पॉइंट गेट में क्या करेंगे, असेंडिंग के टाइम पे सबसे पहले अनअफेक्टेड लेग, फिर अफेक्टेड लेग और केन साथ में। डिसेंडिंग के टाइम में अफेक्टेड लेग और केन साथ में लेके आएंगे और अनअफेक्टेड लेग बाद में लेके आएंगे। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे वॉकर्स के बारे में। नेक्स्ट जो हमारा walking aids है वॉकर्स, उसके बारे में पढ़ेंगे। Okay, thank you.